आप जानते हैं दो रोज पहले एक रेड बुग में ओपरेशन लाउंच हुआ था जिसमें फायर फाइट थोड़ी देर के लिए चली थी और उसके बाद वहां से टर्रिस निकल पाए और तब से लेकर कि उनकी तलाश थी उसी तलाश की कड़ी में ही आज कुछ एक जगों पे नाके रखे गए थे कुछ एक खबर थी किसी गारी में होने वाली है नाके ने जब चेकिंग के लिए गारी को शारा दिया रुकने का तो वहां से गारी से जम करके फैर करके बागने की कोशिश की गई और जवाबी का अर वामा जिले के रहने वाले हैं और दोनों का सबंद जो है वो लश्क्रे तहबा जो है तंजीन के साथ है इनकी मुवमेंट क्योंके बढगाम की तरफ से इस तरफ शेह से थी तो यह शिद्नगर शेर में आ रहे थी जा आगे किसी देस्टिनेशन पे जा रहे है जा रहे थी पार तो तकीश का हिस्सा है मगर जे अपनी परानी जो इनकी हाइडाउट है उसको शोर के किसी नई हाउड की हैडाउट की तलाश में मुव कर रहे थी सब दो इवेंट्स होने वाले हैं एक तो रिपॉब्लिक दे हैं भारत जोड़ो यात्रा को लेकर वे सब इस तरह की तैयारी और क्या कॉंगर्स पार्टिय ने बाजब दर दो को परमिशन के लिए अले किया हुआ क्या उस तरह से क्या स्क्रियोटी मेजर्स दे जा रहे हैं जहां तक रिपॉब्लिक दे के रेंजमेंट्स का तालक है हम लोग अभी पुलीस कंट्रोल रूम में सीनर आफिसर्स की मीटिंग करके आ रहे हैं जिसमें डिस्टक स्पी शामल थे रेंज दियाई जी शामल थे उसके लावा अडिशन डीजी हमारे विजजी से बाकी जो ज किया जाता है और बड़ी तदाद में लोगों की शरकत के साथ हम उमीद करते हैं कि सारे के सारे इंतिजाम बड़े कामजाब तरीके से होंगे दूसरी जो जातरा का अपने जिकर किया वो जातरा पंजाब से होकर कि जेनके में कल परसूं तक दाखल होने वाली है उसके पर भी चर्चा हुआ है सुरक्षा की जितनी जरूरते हैं उनके मताबक हर जिला के लेवल पर रेंज के लेवल के उपर कारवाई की जा रही है और हम लोग जो भी इनके लिए स्कुर्टी के इंतजामात हैं उनको मकमल तोर पर करें देखिए वो चीजें अच्छे से रेग जात रहा है इसमें कुछ पैदल कुछ गाड़ी दोनों तरह के तरीके का इस्तमाल होता है हम लोग की कोशिच रहेगी कि जो सिंगल रोड हैं जहां पर ट्रैफिक जो है उसमें सफर किया जाए और जो बाकी जगे हैं उनको अडवाइस किया जाए कि कुछ एक जगा पे जह नहीं है जी सब मकी को जो अबदरामान मकी है गलोबल टर्रिस करा दिया गया है क्या आपको लगता है कि इसे काफी हल्प होगी यहां पे देखिए दैशत गल्दी जो जमों कश्मीर और भारत के अलग-लग खितों में पिछले लंबे अरसे से सरहद के पार से चलती है उसमे कुछ नमाया करदार दा करने वाले क्रेक्टर जो काफी हद तक मुल्की सता पे और गर मुल्की सता पे और इंटरनेशनल लेवल पे बदराम हो चुके हैं दुनिया की सता पे लोग उनको जानते हैं कि उनकी क्या कर दूते हैं उनका क्या परफाइल है देरे देरे ऐसे लोग दैशतगर्दी की कारवाईयों में शामल हैं किसी भी तरह से उनको डिजल तोर पे दैशतगर्द नोटीफाई करने की कारवाई चल रही है। उनको और नकेल कसने में नेशनल और इंटरनेशनल लेवल में फैदा होता है। की मुमंट जो ट्रैक की जा रही है। तबतीश के नजरिये से काफी जादा सॉलिड क्लियूज उसमें आए हैं। काफी लोग जो उनके साथ कॉंटेक्ट में आए, उनकी डटेल भी वेलिबल है। उनको केस के अंदर पूछताज के लिए लाया भी गया है। और जरूरत के मताबक ग्रिफतारियां भी अमल में लाई जाएंगी। वो कारवाई जारी है और मुझे उमीद है कि जल्दी कामजाबी होगी। टेक वन अब आपके वाट्साप पर वाट्साप करिये हाई 972-825-3663 पर अब आपके वाट्साप करिये